अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपको बताने जा रही हूँ zafarani Chicken की रेसिपी। ये बहुत ही यूनिक रेसिपी है और बहुत ही मज़ेदार बनती है। आपने कभी ये रेसिपी बनाई नहीं होगी तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए मैंने वहाँ पे वन के जी जो है स्मॉल चिकन लिया, जो छोटी वाली मुर्गी होती है, उसे अच्छे से वॉश करके उसका पानी अच्छे से ड्रेन कर दिया है। यहाँ पे देखिए कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में पहले मैंने ऑयल ऐड किया है। थ्री टेबल स्पून के करीब मैंने ऑयल ऐड किया है। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट हमें वन टेबल स्पून भर के ऐड करना है। उसके बाद वन टेबल स्पून ही हमें क्रश हरी मिर्ची ऐड करना है। आप चाहे तो अदरक लहसुन को भी क्रश करके ऐड कर सकते हैं, वो भी बहुत फ्लेवरफुल बनता है, लेकिन मैं पेस्ट यूज कर रही हूँ। इसे अच्छे से भून लेंगे। अदरक लहसुन को चलाते हुए दस मिनट के लिए मैंने भून लिया है अच्छे से लो फ्लेम पे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो है चिकन। सारे चिकन को अच्छे से ऐड कर लेना है। फिर इसे मसालों के साथ मिक्स कर लेना है। और ये बहुत जल्दी जल्दी बनने वाली रेसिपी है, बिल्कुल टाइम नहीं लगता इसमें। फटाफट से आधे घंटे के अंदर ये रेसिपी जो है बन के रेडी हो जाती है। और बिल्कुल यूनिक रेसिपी है, ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और बहुत ही मज़ेदार और खुशबूदार बनती है। अब देखिए जब तक ये हमारा चिकन पक रहा है, मैं आपको नेक्स्ट प्रोसीजर बता देती हूँ। देखिए यहाँ पे एक गिलास पानी में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून जो है कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर को अच्छे से पानी में ऐड करके और हमें मिक्स कर लेना है। देखिए टू टेबल स्पून एकदम बराबर से मेजर करिएगा एक किलो चिकन के अंदर। इसे मिक्स करके अभी मैं साइड पे रख दूँगी। इसी के साथ देखिए मैंने जो है टू टेबल स्पून के करीब जो है काजू को पा, गर्म पानी में भिगा दिया है। इसे अच्छे से भीगने देते हैं हम थोड़ी देर के लिए, उसके बाद इसका मिक्सचर भी रेडी कर लेंगे। और साइड बाय साइड मैं आपको बता रही हूँ जो हम बना रहे zafarani Chicken, तो यहाँ देखिए ज़ाफ़रान के कुछ 20 से 25 टुकड़ों को मैंने गर्म पानी में इसे भी भिगो दिया है। देखिए चिकन हमारे अच्छे से पक रहे हैं। अब ये स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे व्हाइट मिर्चों का पाउडर वन टीस्पून के करीब। आपके पास नहीं है तो का, काली मिर्चों का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और वह एक मैं मैगी क्यूब इसमें ऐड कर रही हूँ और वन टीस्पून मैं इसमें ऐड कर रही हूँ गरम मसाले का पाउडर। आप मेरे इंस्टा आईडी को फॉलो कीजिए और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। अब इन सबको अच्छे से चिकन के साथ मिक्स कर लेना है इस तरीके से चलाते हुए। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पे रखा है। चिकन देखिए अभी हमारे अच्छे से गले नहीं है, मैं आगे आपको बताऊँगी प्रोसीजर कैसे कैसे हमें चिकन को गलाना है। देखिए मसालों के साथ मैंने फिर से कुक कर लिया है इसे अच्छे से चिकन को। अब हम ये स्टेज पे इसमें ऐड करेंगे दही। एक किलो चिकन में हमें पाव किलो के करीब जो है दही ऐड करना है। अच्छी गाढ़ी दही देखिए इस तरीके से लीजिएगा, फ्रेश दही तो और मजेदार बनेगा।
देखिए, अब लो लो फ्लेम पे मैंने इसमें दही ऐड की है। अब दही को चम्मच के यूज़ से इस तरीके से पहले चला लेना है ताकि हमारी दही जो है वो फटे ना। इस तरीके से अच्छे से मिक्स करने के बाद देखिए, दही को एकदम क्रीमी क्रीमी आपको दही नज़र आ रही होगी। कभी भी किसी भी रेसिपी में दही ऐड करने से पहले गैस की फ्लेम को लो कर लीजिए तो आपकी दही दही जो है वो फटती नहीं और आपकी ग्रेवी एकदम क्रीमी क्रीमी बनती है। ये स्टेज पर मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। नमक इसमें बहुत संभाल के ऐड करिएगा क्योंकि इसमें हमने मैगी क्यूब ऐड किया, मैगी क्यूब में बहुत नमक होता है। अब देखिए ढक्कन जो है बंद करके थोड़ी देर हम इसे दही के पानी सूखे तक पका पका लेना है हमें। अब देखिए दही का पानी अच्छे से ड्राई हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो का जो ग्लास होता है पानी, दो ग्लास पानी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। तब तक हमारा पानी पक रहा है। मैं आपको नेक्स्ट प्रोसीजर बताती हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने लिया है खोआ, जो हम शीरखुरमे में डालते हैं उसका मैंने फीका खोआ लिया है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून के करीब घी। अब इसे अच्छे से जो है पका लेना है खोवे को ता, ताकि इसकी स्मेल चले जाए। ये बहुत सीक्रेट रेसिपी है और बहुत मज़ेदार बनती है। और खोए से एकदम जो इसकी रेसिपी का उसका टेस्ट ही बिल्कुल चेंज हो जाता है। खोए से और ज़ाफ़रान से बहुत ही मज़े की बन जाती है हमारी रेसिपी। देखिए खोआ हमारा अच्छे से भुन गया है, इसकी स्मेल बिल्कुल चली गई है, पक गया है खोआ हमारा अच्छे से। और वहाँ साइड में हमारा पानी भी पक गया है। देखिए पानी हमारा पक रहा है। इसके अंदर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कॉर्नफ्लावर जो मैंने घोल के रखा था। अब कॉर्नफ्लावर को भी कुक कर लेना है। कॉर्नफ्लावर को भी अच्छे से कुक कर लेना है इस तरीके से। देखिए कितना अच्छे से इसकी थिकनेस जो हमारी ग्रेवी की बढ़ रही है। देखिए एक किलो चिकन में मैंने दो ग्लास पानी जो है वो ऐड किया है। जैसा जैसा क्वांटिटी मैं आपको बता रही हूँ सब चीजों की वैसे वैसे डालिएगा तो आपके जो चिकन है बहुत मजेदार बन के रेडी होंगे। देखिए यहाँ पे मैंने काजू का पेस्ट ऐड कर दिया है। जो काजू मैंने भिगा के रखा था उसे मिक्सी में पीस लिया था। अब ये जो खोआ मैंने भून लिया है घी में वो मैं ऐड कर रही हूँ। और मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जो ज़ाफ़रान मैंने भिगा के रखा था वो। सब चीजें आप साइड पर रेडी रखिए और फटाफट से अपना जो चिकन है वो आप बना लीजिए। कलर देखिए कितना खूबसूरत कलर इसका आ रहा है और ग्रेवी भी बहुत मजे की बनी थी। मैंने ये भी फर्स्ट टाइम जब ट्राई किया था मैंने बार बार ये रेसिपी बनाई है, आपको आप भी बार बार बनाएँगे, जरूर ट्राई कीजिएगा। अब ये स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश क्रीम। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। देखिए फ्रेश क्रीम मैं वन टेबल के वन टेबल स्पून के करीब ऐड कर रही हूँ। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देना है ग्रेवी के साथ। और बाद में जब मैं इसे सर्व करूँगी, जब मैं आपको दिखाऊँगी कैसे प्रेजेंटेशन इसकी करना है, तब मैं फिर से इसमें फ्रेश क्रीम ऐड करूँगी। देखिए तैयार हो गई है मेरी मज़ेदार zafarani Chicken की रेसिपी, बहुत ही खुशबूदार, बहुत ही टेस्टी। देखिए आप साइड में देख रहे होंगे कि जो इसकी जो तरी है वो भी ऊपर आ चुकी है।
देखिए रेडी है मेरी zafarani Chicken की रेसिपी। देखिए किस तरीके से मैंने इसे प्रेजेंट किया है। ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको लगी कैसी। अगर आपको मेरी zafarani Chicken की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ज़रूर ऑन कीजिएगा, उससे आने वाली सबसे पहले रेसिपी आपको मिलेगी। देखिए मैं आपको इसकी थिकनेस बता रही हूँ किस तरीके से ये अच्छे से देखिए वो हो चुका है। चिकन भी हमारा एकदम अच्छे से गल चुका है और ना ग्रेवी हमारी ज़्यादा पतली है ना एकदम ठीक है। बहुत ही मज़े की ये ग्रेवी ग्रेवी बन के रेडी हुई थी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और Ramzan मुबारक में इसे ज़रूर बनाइएगा और मेरी रेसिपी को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में फॉरवर्ड कीजिएगा। आप इसे इफ्तार में, सहरी में आराम से खा सकते हैं। चलिए चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।